डर्भंगा से बरी ब्रेकिंग खबर आ रही है दर्भंगा में एक साथ 19 स्कूली चात्रा बिमार पर गई हैं यह बताया जारा कि स्कूल में हुई बेहोस साथ चात्राओं को DMCH में चल रहा है इलाज बता दे कि राजकिये अंबेतकर आवास्ची उच बिद्यले भगवती अस इससी में भरती कराया गया है बताया जा रहा है कि स्कूल परिशर के चात्राओं में एक से एक के एक चात्राओं बेहोस होने लगी इसके पाद चात्राओं के वाडर ने इसकी सूचना सिक्षा बिभाग के अधिकारियों को देते हुए सभी चात्राओं को DMCH में इलाज बाया डाप्टरों के हिसाब से सभी वच्चे डिहाइडरेशन के क्यारण बिमार पर गई हैं जिला का लियान पदाधिकारी ने बताया है कि सुबह 9 बजे करीब पहले एक चात्रा की तब्यत बिगर गई उसके बेहोसी की स्थिति हो गई उसके बाद एक एक करके एक दरज पूर पीएसी में इलाज के लिए भरती करवाया गया है उनको इलाज की बाद होश्टर भेज दिया गया है मुहमद असलम है जिलाकल लियान पद्याधिकारी उनका इंटर्विव सुनाते हैं और जानते हैं कि आखिरकार इन बच्चों का क्या परेशानी हुआ था लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि उनीश चात्राओं को एक साथ बिमार पर जाना कहीं न कहीं चिंता का भीशा है शिक्षा बिभाग के लिए क्योंकि कहीं भी किसी के भी बच्चे अगर कहीं भी है तो आप समझ सकते कि उनका कितना बड़ा जिम्मेदारी हो जाता है और ले जाने लगा तक ही लोग दुसरे के अपना दिशधार भी है बच्चियां बड़ी बहना है चोटी बहना है तो देख करके घबराई कि क्या हो गया क्या हो गया है वैसे में रोरो करके रोने से कुछ ऐसे वैसे कुछ और लड़ियों कभी इसी मामले में तभीर खराब हो अवर्ट्रा तो सब को ले गरें डिए एपसे फोले जा करके जली से इसको गंती करा है और उसको दिखाए हैं अभी फिलाल सभी ठीक हैं चुछ खाने पीने का बतों कर जिक्र हो रहा है इसमें था तो मामला कुछ लग नहीं रहा है क्योंकि बच्चिया एक बच्चिया का मेडिकल साइंस में एसको बीमारी है कि देखने से बीमार परता हूं अब तो हम नहीं बता सकते हैं कि क्या है अब को आपके तजुर्बे के साब से अब बच्यों में पच्चिया है चोटी मोटी और देख ली कि एक में स्रीएस हो गई है तो क्या होगा तो यह थे ज़िए हमारे साथ चाट रहे हैं और पांच लड़कियों का प्याराज कराकर वापी से स्कूल गेज दिया गया है और वी साथ में से भी लगवाग लगवाग सभी में शिफ्ट हो गई है लगवाग सभी कंट्रोल में है उक्सीजन लगा हुए एक चात्रा वही जो पहली चात्रा उर शिर पांच जान लगाता तो तील के चात्रा जाया अफ।